नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सुदीप और मैंने एक बहुत ही पॉपुलर गेम खेला जिसका नाम है Among Us. आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने Among Us को खेल के क्या-क्या सीखा और आप भी क्या-क्या सीख सकते हैं। इस video को बनाने का मेरा दो मकसद है। पहला तो ये कि ये बहुत ही अभी हॉट टॉपिक चल रहा है और मेरे चैनल में अभी तो ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, क्यों मुझे नहीं पता, बट नहीं हो रहा है। मैंने सोचा कि हॉट टॉपिक के ऊपर एक video बना देता हूँ तो शायद कुछ ग्रोथ देखने को मिल जाए। और दूसरा जो रीज़न है, Among Us से सच में सीखने को कुछ चीज़ें हैं और मुझे लगा कि आपको ये चीज़ें बताना चाहिए। अब मैंने इन दोनों पॉइंट्स को एनालाइज किया और लास्ट में डिसाइड कर लिया कि हाँ, मैं एक video बनाऊंगा और आपके सामने ये video आ गया। अब चलिए देखते हैं कि क्या-क्या आप सीख सकते हैं Among Us से, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि आप इस गेम को कैसे खेल सकते हैं। यहाँ पे आप चार से लेके दस तक प्लेयर्स को ऐड कर सकते हैं और उनमें से एक से लेके तीन तक इम्पोस्टर्स होंगे। इम्पोस्टर्स यानी कि वो जो कि बाकी प्लेयर्स को मारेंगे। गेम के नियम बहुत ही सिंपल है। इम्पोस्टर्स को सभी क्रूमेट्स को मारना है और अगर वो सभी को मारने में सक्सेसफुल हो जाते हैं तो वो जीत जाएंगे। अगर क्रूमेट उनको दिए गए टास्क को कंप्लीट कर लेते हैं या फिर इम्पोस्टर को पकड़ लेते हैं या फिर दोनों ही कर लेते हैं तो क्रूमेट्स जीत जाएंगे। अब एग्जाम्पल के लिए सोचिए, एक गेम मैंने शुरू किया जहाँ पे दो इम्पोस्टर्स है और आठ क्रूमेट्स है। अब वहां पे अगर जो इम्पोस्टर्स है वो क्रूमेट्स को मार देंगे और सिर्फ दो क्रूमेट्स बचेंगे तो इम्पोस्टर्स जीत जाएंगे। लेकिन अगर क्रूमेट्स अपना जो टास्क है वो कंप्लीट कर लेते या फिर उन दोनों को ही पकड़ लेते हैं तो क्रूमेट्स जीत जाएंगे। बहुत ही सिंपल है।
मैंने सोचा कि आपको एक बार इस गेम को खेल के दिखाई देता हूँ, जिससे कि आपको और भी अच्छे से समझ में आए। ये देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस है, पहला है लोकल, फिर है ऑनलाइन। लोकल में जो लोकल गेम्स चल रहे हैं उनको खेल पाएंगे और ऑनलाइन में ऑप्शन ब्रॉडर हो जाता है। मैं आपको एक बार लोकल को ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए कोई भी गेम अवेलेबल नहीं है क्योंकि लोकल में बहुत ही कम गेम्स आपको देखने को मिलेंगे। अब मैं ऑनलाइन में जाता हूँ। वैसे यहाँ पे और नीचे दो ऑप्शन है, पहला तो है how to play, फिर है फ्री प्ले। तो इन दोनों के बारे में मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। हम ऑनलाइन में जाएंगे और ऑनलाइन में देखेंगे क्योंकि ज़्यादातर क्षेत्र में गेम को ऑनलाइन ही लोग खेलते हैं। ऑनलाइन जाने के बाद यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शंस आ चुके हैं। यहाँ पे आप चाहे तो एक खुद गेम होस्ट कर सकेंगे। तो होस्ट करने के लिए क्रिएट गेम के ऊपर क्लिक कीजिए और ये देखिए यहाँ पे देखिए मैप में तीन ऑप्शंस आपके पास है। आप इन तीनों में से कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। तो मैंने पहला वाला ही चूज़ किया। अब देखिए यहाँ पे आप चाहे तो तीन इम्पोस्टर्स रख सकते हैं। अगर आप एक रखेंगे और मिनिमम प्लेयर का संख्या भी आपको चार रखना पड़ेगा। दो अगर आप चूज़ करेंगे तो मिनिमम आपको सात प्लेयर्स रखने पड़ेंगे और तीन चूज़ करेंगे तो मिनिमम आपको नौ प्लेयर्स रखने पड़ेंगे और आप दस प्लेयर तक एक गेम में ले सकते हैं। मैं एक बार आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ और ये देखिए मैं एक रॉकेट में चला आया हूँ। अब यहाँ पे ये जो कोड लिखा हुआ है, आप इस कोड को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। मैं एक बार मार्क करके भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये वाला कोड, तो इसको आप शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ और उनके साथ खेल सकते हैं। अब ये देखिए अभी ये प्राइवेट में है, इसको जब मैं पब्लिक कर दूंगा तो ज़्यादा लोग इस गेम को ज्वाइन कर पाएंगे, इनको शायद आप नहीं भी जानते हो। अब ये देखिए यहाँ पे एक चैट का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ से चैट कर सकते हैं और चाहे तो यहाँ पे जाके इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। अब मैं इस गेम को लीव करता हूँ और एक बार आपको पब्लिक में गेम ज्वाइन करके दिखाता हूँ, लीव गेम। और चलिए एक बार एक पब्लिक में गेम को ज्वाइन करते हैं, लेकिन हाँ उससे पहले ये देखिए नीचे और एक आपको चीज़ देखने को मिलेगा प्राइवेट। तो यहाँ पे आपको कोड को एंटर करना पड़ेगा, जो कोड हमने देखा होस्ट हमने जब एक गेम को किया तो जो कोड के बारे में मैं बता रहा हूँ, तो उसी कोड को आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा कोई भी गेम को ज्वाइन करने के लिए। अब यहाँ पे और एक चीज़ का भी ध्यान आप रखिए कि ये सर्वर जो है, ये सर्वर कौन सा वाला है। आपको किसी होस्टेड गेम को ज्वाइन करने के लिए जो होस्ट कर रहा है और आपका जो सर्वर है वो दोनों सर्वर ही सेम होने चाहिए, तो इस बात का भी ध्यान रखिए। तो सर्वर आपको देखने को मिलेगा इस जगह पे। अब चलिए एक पब्लिक गेम को ज्वाइन करते हैं। यहाँ पे देखिए तीन मैप्स के ऊपर ही सिलेक्शन है और आप यहाँ पे नीचे अगर देखेंगे तो इन तीनों मैप से ही गेम्स को यहाँ पे लाया गया है। आप चाहे तो कोई भी एक पर्टिकुलर मैप को भी खेल पाएंगे। इनको सिर्फ डिसलेक्ट कर दीजिए। तो ये देखिए जैसे कि मैंने इसको चूज़ किया और रिफ्रेश कर दिया तो देखिए अब सिर्फ इसी मैप से गेम्स आएंगे। तो इस तरीके से आप मैप्स को सिलेक्ट करके भी गेम को खेल पाएंगे। अब देखिए यहाँ पे और एक ऑप्शन है इम्पोस्टर्स का, यहाँ पे एनी कर सकते हैं या फिर आप अगर तीन इम्पोस्टर्स के साथ खेलना चाहते हो तो तीन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, दो के ऊपर क्लिक कर सकते हैं या फिर एक के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। आप जितने इम्पोस्टर्स एक गेम में देखना चाहते हैं उस उतने क्वांटिटी में यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ और चलिए पहले गेम को ही ज्वाइन करते हैं, फिर से एक बार ट्राई करते हैं और चलिए इसको ज्वाइन करते हैं। ये देखिए गेम शुरू हो रहा है और गेम शुरू हो चुका है।
मैं यहाँ पे एक क्रू मेट हूँ और आप यहाँ पे ऊपर देखिए, ऊपर में आप देख पाएंगे टोटल टास्क लिखा हुआ है, यानी कि कितना टास्क कंप्लीट हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब चलिए मैं यहाँ से निकलता हूँ और ये देखिए यहाँ पे आके मैं यूज़ कर सकता हूँ इसको। और टास्क जब भी कंप्लीट कर दिया है तो यहाँ पे ये जो टोटल टास्क कंप्लीटेड वाला जो सेक्शन है थोड़ा सा यहाँ पे ग्रीन हो चुका है। जो जो टास्क कंप्लीट करेगा वैसे ही ये जो है ये भरता चला जाएगा। अब इस गेम के अंदर ही वोटिंग हो रहा है और ये देखिए वोटिंग भी चल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं किसी को भी वोट कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे स्किप वोट किया, अभी मैं किसी को वोट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं जानता कि कौन इम्पोस्टर है। अब ये देखिए यहाँ पे मैसेजेस हो रहा है, कौन किसको शक कर रहा है, तो ऐसे मैसेजेस हो रहा है। अब चलिए, वोटिंग एंड्स इन 18 सेकेंड्स। तो ये सभी ने अभी वोट कर दिया है और नोबडी ने यहाँ पे इसको बुलाया था, इस मतलब इस मीटिंग को बुलाया था। ओके, तो ये देखिए एली, अब ये शायद यहाँ पे Eli Eli was the impostor, तो इन्होंने पकड़ लिया है और हम गेम को जीत चुके हैं। ऐसे ही आपको गेम को खेलना है, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक गेम है। तो फाइनली इम्पोस्टर बन गया हूँ मैं। अब मैं आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ पे अगर मैं चाहूँ तो इसको मार सकता हूँ, लेकिन अभी मारूंगा नहीं। और ये देखिए ये है वेंट, हाँ अब मैं चाहूँ तो यहाँ पे वेंट कर सकता हूँ। देखिए वेंट करने के बाद अब देखिए यहाँ पे जो वेंट्स है, इन वेंट्स के अंदर से मैं अब निकल सकता हूँ। तो यहाँ पे एक बार वेंट, यहाँ पे मीटिंग आ गई है और शायद इनको पता चल गया है, देखते हैं। ओके, शायद पता चल गया है।
देखते हैं क्या होता है। बस सभी ने वोट तो कर ही दिया है, फिर भी एक बार। तो ब्राउन को ही वोट कर दिया है और मुझे अभी बाहर निकाल देंगे। और अभी भी एक इम्पोस्टर बचा हुआ है, ये रेड वाला। तो ये देखिए रेड वाला अभी भी मार सकता है। और ये देखिए रेड वाले ने मार दिया। तो ऐसे ही ये गेम चलता है और रेड वाले ने वेंट करके यहाँ पे आ भी गया।
ये जो गेम है अचानक से ही फेमस हो गया और यहाँ पे आपको बहुत कुछ खास ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन ये गेम क्यों फेमस हुआ? मेरा जो मानना है वो यही है कि इसकी स्टोरी की वजह से। आप क्या सोचते हैं जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। अब चलिए जान लेते हैं कि क्या-क्या आप Among Us से सीख सकते हैं। यहाँ पे पहला जो चीज सीखने की है वो है प्रेशर। वेदर आप इम्पोस्टर बन के खेले या फिर क्रूमेट बन के खेले, आपके ऊपर प्रेशर है। अगर इम्पोस्टर बन के खेले तो ये प्रेशर है कि कैसे लोगों को मारना है, और अगर क्रूमेट बन के खेले तो ये प्रेशर है कि आपके पास जो प्लेयर्स है उनमें से एक आपको मार सकता है। दूसरा जो चीज हमें सीखने को मिलता है वो है पीयर प्रेशर। सोचिए रेड बार बार कह रहा है कि ब्लू इम्पोस्टर है, लेकिन आप जानते हैं कि नहीं, ब्लू कभी भी नहीं हो सकता क्योंकि आपके साथ ही वो चल रहा था। इस समय कैसे पीयर प्रेशर को हैंडल किया जाए, यानी कि रेड के बार-बार कहने के बाद भी अगर बाकी क्रूमेट्स भी वही कह रहे हैं, फिर भी खुद को हैंडल करने की कला ही आप यहाँ पे सीख सकते हैं। हमें जो रियल वर्ल्ड है यहाँ पे भी ऐसे इंस्टेंसेस देखने को मिलते हैं जहाँ पे लोग शायद किसी गलत चीज को सही बता रहे हैं, लेकिन आप जानते हैं वो चीज गलत है। अब पीयर प्रेशर को हैंडल करना एक बहुत ही अच्छा कला है और इस कला की वजह से आप बहुत बड़े नुकसान से भी बच सकते हैं। मैंने भी इलेवन ट्वेल्व में साइंस लिया था क्योंकि मेरे जो क्लासमेट्स थे वो भी साइंस ले रहे थे, लेकिन ये एक बहुत ही खराब डिसीजन मेरे लिए साबित हुआ। दूसरा जो चीज आप सीख सकते हो वो है आप कैसे लोगों को हैंडल करें। आप अगर एक क्रूमेट है तो ये विश्वास दिलाना है कि आप किसी को भी नहीं मार रहे हैं और अपना खुद का काम कर रहे हैं। आप अगर एक इम्पोस्टर है तो लोगों को ये विश्वास दिलाना है कि आप भी किसी को नहीं मार रहे हैं और चुपचाप अपना काम करना है, जो कि है लोगों को मारना। ये शायद आपको लग सकता है कि थोड़ा सा इमोरल है, लेकिन अगर रियलिटी को देखें तो ये जो स्किल है ये हमें कभी-कभी काम में आ भी जाती है। Among Us हमें एक ऐसी रियलिटी में ले जाता है जहाँ पे कोई भी किसी का नहीं है। शायद आपके पास जो प्लेयर खड़े हुए हैं वही आपको मार दे। अगर आप इसको रियल वर्ल्ड के साथ कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे भी कुछ ऐसे चीजें देखने को मिलती है। शायद आपके जो सबसे अच्छे दोस्त है वही शायद भविष्य में कुछ ऐसा कर दे जिससे कि आपको बहुत ही ज्यादा क्षति पहुंचे। इसीलिए हमें हमेशा ये चीज ध्यान में रखना है कि आए हैं अकेले, जाना भी है अकेले ही। अब यहाँ पे आप फैमिली मेंबर्स को भी कुछ हद तक इंक्लूड कर सकते हैं, कोई भी अपना नहीं है क्योंकि आप अकेले आए हैं, अकेले ही जाना है। दूसरा जो चीज है वो है इनोसेंट को बचाना। आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि ग्रुप में कौन इनोसेंट है और उसको भी बचाने की कोशिश भी करनी पड़ेगी। अगर कोई किसी को फंसाने की कोशिश कर रहा है, अगर यहाँ पे जो मैंने पहले एग्जाम्पल दिया कि रेड अगर किसी को फंसाने की कोशिश कर रहा है और आप अगर जानते हैं कि वो इनोसेंट है तो उसे भी बचाइए, यानी कि अपने ग्रुप के अच्छे के लिए काम कीजिए और जो बुरा कर रहा है उसको पनिश कीजिए। नेक्स्ट जो चीज हमें सीखने को मिलती है वो है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। इस गेम में जो सबसे ज्यादा फिट होगा वही सर्वाइव कर पाएगा, वेदर वो क्रूमेट हो या फिर इम्पोस्टर हो। क्रूमेट्स को हमेशा ये प्रूव करना पड़ेगा कि वो इनोसेंट है और इम्पोस्टर को भी ये प्रूव करना पड़ेगा कि वो इनोसेंट है। और जो ये चीज सबसे अच्छा कर पाएगा और अपने काम के ऊपर फोकस कर पाएगा वही आखिर में जीत जाएगा। नेक्स्ट जो चीज हमें सीखने को मिलती है वो है डू योर ओन टास्क. अब ये बहुत सारे लोग करते हैं कि दूसरे क्या कर रहे हैं उसमें ज्यादा फोकस देते हैं, दूसरों के बारे में ज्यादा चर्चा करते हैं, लेकिन खुद का जो काम है उसी को अकेले छोड़ देते हैं, यानी कि उसको नहीं करते हैं। कुछ कुछ प्लेयर्स हैं जो कि दूसरों के पीछे दौड़ते रहेंगे और ये प्रूव करने की कोशिश करेंगे कि वो इम्पोस्टर है या फिर इम्पोस्टर को ढूंढने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर सभी प्लेयर्स खुद के टास्क को कंप्लीट करें तो गेम वो ऐसे ही जीत जाएंगे। इसीलिए हमें हमेशा ये फोकस करना पड़ेगा कि हमें खुद के काम करने हैं और फिर ही कोई दूसरी चीज के ऊपर फोकस करना है। अगर सभी प्लेयर्स अपने काम को करें और जो टास्क है उनको कंप्लीट कर दे तो इम्पोस्टर को ढूंढने की कोई जरूरत ही नहीं है। इसलिए शर्लॉक होम्स बने लेकिन खुद के काम को करते हुए। अब Among Us में आप एक गोस्ट बन के भी काम कर सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है कि लीव कर जाएंगे या फिर काम को कंप्लीट करेंगे। अगर आपने आपके जो टास्क है उसको कंप्लीट किया, इसका मतलब है कि आप ग्रुप के लिए काम कर रहे हैं, अपने ग्रुप के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पे ये एक मेंटालिटी काम करता है, मुझे मेरे ग्रुप को जिताना ही है किसी भी हद तक, मुझे अगर गोस्ट बन के भी काम करना पड़े फिर भी मैं करूंगा। यहाँ पे हमें एक लीडरशिप की शिक्षा मिलती है, मेरे साथ कुछ भी हो जाए लेकिन मैं अपने ग्रुप के लिए काम जरूर करूंगा। और लास्ट जो चीज मैंने नोटिस की कि हमें सीखने को मिलती है वो है धर्मा। एक इम्पोस्टर का धर्मा क्या है? उसको लोगों को मारना है। और एक क्रूमेट का धर्मा क्या है? उसको खुद का काम करना है और इम्पोस्टर को पकड़ना है। आप कह सकते हैं कि जो इम्पोस्टर वो तो गलत काम कर रहा है। फिर मैं आपको एक एग्जाम्पल लेता हूँ। हमारे बॉर्डर्स में जो सोल्जर्स फाइट कर रहे हैं, हमारे देश को सिक्योर रख रहे हैं, वो भी तो कभी-कभी लोगों की हत्या करते हैं। क्या ये गलत है? यहाँ पे देखिए, आप कौन से काम के लिए लोगों को मार रहे हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप लोगों को मार रहे हैं। जो सोल्जर्स है वो मार रहे हैं खुद के देश के लिए, लेकिन वहां पे अगर कोई साइको किलर है जो कि यही काम कर रहा है लेकिन खुद के आनंद के लिए, तो वो गलत है। वहां पे कोई धर्मा नहीं है, वहां पे अधर्मा है। क्रूमेट का धर्मा क्या है कि वो इम्पोस्टर को बाहर फेंके, वो इम्पोस्टर को मारे, और इम्पोस्टर का धर्मा है वो क्रूमेट को मारे।
तो यहाँ पे जो मैंने पहले कहा कि सर्वाइवल आउट ऑफ फिटेस्ट हो रहा है, अगर इम्पोस्टर क्रूमेट्स को नहीं मारेगा तो वो हार जाएगा गेम, और अगर क्रूमेट्स अपने काम को नहीं करेंगे या फिर अब इम्पोस्टर को नहीं पकड़ेंगे तो वो हार जाएंगे गेम। तो दोनों ही अपने सर्वाइवल के लिए लड़ रहे हैं, दोनों ही अपने धर्मा को ही कर रहे हैं।
आशा करता हूँ आपको मेरी ये एनालिसिस अच्छी लगी होगी। अगर लगी है तो प्लीज़ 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 इस वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मुझे अभी बहुत ही ज़रूरत है। मैंने टारगेट लिया है कि हमारे चैनल पे 200 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे इस दिसंबर के महीने में। आशा करता हूँ कि आप मेरी बात सुनेंगे और मुझे हेल्प करेंगे। मैं इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव कंटेंट बनाता रहूंगा, लेकिन उसके लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है। बाकी आपके ऊपर है। धन्यवाद।